हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? तो दोस्तों aaj K Video में Reasoning के टॉप पाँच ऐसे प्रश्नों को सीखेंगे जो आपके एग्जाम में बार-बार पूछे जाते हैं। तो दोस्तों वीडियो में शुरू से अंत तक बने रहिए और वीडियो को ध्यान से देखिए। तो दोस्तों फर्स्ट प्रश्न है कि लुप्त स्थानों का मान ज्ञात करें। देखिए दोस्तों तीन आकृति दिया गया है, ठीक है, और तीसरे वाले में दोस्तों यहाँ पे लुप्त स्थान है, तो इसी का मान निकालना है दोस्तों। तो ऐसे प्रश्नों को आप मात्र पाँच सेकंड में बना सकते हैं। इसको किस प्रकार से बनाएंगे दोस्तों, देखिए जब यहाँ पे बीच वाले मान निकालना होगा तो देखेंगे इस दोनों आकृति में ये जो बीच वाले संख्या है दोनों में ये किस प्रकार से बना हुआ है। तो दोस्तों देखिए पहले आकृति में देखेंगे कि बीच में दस है दोस्तों, ठीक है। तो इसके बाद दोस्तों इस साइड में चार संख्या दिया हुआ है, जीरो छः चार दो, ठीक है। तो इन सभी संख्या से मिल करके किस प्रकार से दस बना हुआ है। तो दोस्तों देखिए अगर इस साइड वाले सभी संख्या को अगर जोड़ देंगे तो क्या हो रहा है। तो सबसे पहले जोड़िए दोस्तों, तो जीरो में छह को जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा छह, और छह में दोस्तों इस चार को जोड़ेंगे तो दस होगा, और दस में दोस्तों इस दो को जोड़ेंगे तो बारह हो जाएगा, जबकि दोस्तों बीच में दस है। सभी जोड़ने के बाद दोस्तों बारह हो रहा है, आपको लाना है दस, तो क्या करेंगे बारह में से दो को अगर माइनस कर देंगे दोस्तों तो बीच वाला संख्या दस आ रहा है, ठीक है। उसी प्रकार से दूसरे वाले में भी करिए दोस्तों, इस सभी साइड वाले संख्या को जोड़ दीजिए, ठीक है, और देखिए कि कितना आ रहा है, जबकि बीच में चौबीस है। तो सभी को जोड़ेंगे दोस्तों तो क्या हो जाएगा छः दो आठ और दस दोस्तों अट्ठारह, और अट्ठारह में आठ जोड़ेंगे तो छब्बीस हो रहा है, जबकि दोस्तों बीच में चौबीस है तो क्या कीजिए छब्बीस में से दो को माइनस कर देंगे दोस्तों तो चौबीस हो रहा है। दोनों में भी दोस्तों यही रूल लग रहा है कि चारों संख्या को साइड वाले को जोड़ने के बाद दो अगर माइनस कर रहे हैं तो बीच वाला संख्या आ रहा है। तो तीसरे वाले में भी दोस्तों यही कीजिए, सभी चारों संख्या को जोड़ लीजिए सबसे पहले इस साइड वाले को, तो क्या हो जाएगा चौदह में चार जोड़ेंगे तो अट्ठारह, और अट्ठारह में दोस्तों इस बारह को जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा तीस, और तीस में इस दस को जोड़ेंगे तो चालीस हो जाएगा, और चालीस में से दोस्तों दो को माइनस कर लीजिए, क्या हो जाएगा अड़तीस। यानी कि दोस्तों ये जो क्वेश्चन मार्क का चिन्ह है इसके स्थान पे अड़तीस हो जाएगा। दोस्तों ऐसे प्रश्नों को आपको इसी प्रकार से बनाना है। देखिए दोस्तों ये Railway ntpc में ये प्रश्न पूछा जा चुका है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि इस प्रश्नों को आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे। चलिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्नों को देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है दोस्तों, दिए गए विकल्पों में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर क्या होगा। देखिए दोस्तों प्रश्न कुछ इस प्रकार से दिया गया है, उनचास, इक्यासी, इसके बाद दोस्तों एक सौ है, इसके बाद क्वेश्चन मार्क है। तो इस क्वेश्चन मार्क के स्थान पे क्या होगा। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे देखिए कि ये उनचास है और इसके बाद दोस्तों ये इक्यासी है, ठीक है। तो जिस प्रकार से दोस्तों उनचास इक्यासी जो बना होगा इसी प्रकार से दोस्तों ये जो एक सौ है और एक क्वेश्चन मार्क का मान बनेगा। तो देखिए दोस्तों उनचास दोस्तों क्या है, सात का स्क्वायर है, ठीक है, और इक्यासी दोस्तों नौ का स्क्वायर, इतना बात आप समझ रहे होंगे। यानी कि दोस्तों सबसे पहले सात का स्क्वायर है, इसके बाद दोस्तों इसमें दो प्लस करके नौ का स्क्वायर दे दिया गया है, ठीक है। इसका दोस्तों इसी प्रकार से संबंध है। तो यहाँ पे भी दोस्तों देखिए ये जो है दस का स्क्वायर है एक सौ, ठीक है। तो आगे क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पे सात था, इसके बाद दो जोड़ करके नौ का स्क्वायर किए, तो यहाँ पे दोस्तों देखिए ये दस का स्क्वायर है एक सौ, ठीक है। तो इसके बाद इसमें दो जोड़ करके स्क्वायर कर दीजिए, तो दस में दो जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा बारह, और बारह का स्क्वायर कर दीजिए दोस्तों तो क्या हो जाएगा बारह बारह एक सौ चौवालीस। इस क्वेश्चन मान के स्थान पे दोस्तों एक सौ चौवालीस हो जाएगा, ठीक है। ऐसे प्रश्नों को दोस्तों आपको इसी प्रकार से सोचना है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ इस प्रश्नों को भी आप समझ गए होंगे। दोस्तों ये भी प्रश्न देखिए Railway ntpc में पूछा जा चुका है। दोस्तों वीडियो अगर पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्नों को देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है दोस्तों, दिए गए विकल्पों में विषम को चुने। इन चार विकल्प में दोस्तों आपको विषम को चुनना है जो इन तीनों से अलग हो, ठीक है। तो क्या करेंगे दोस्तों, देखिए सबसे पहला विकल्प है बासठ और सैंतीस। तो सबसे पहले बासठ में से दोस्तों इस सैंतीस को घटाइए तो क्या हो जाएगा, बासठ में से सैंतीस को माइनस करेंगे दोस्तों तो पच्चीस हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद दोस्तों इस दूसरे वाले में देखिए चौहत्तर में से चालीस को माइनस करेंगे दोस्तों तो क्या हो जाएगा, चालीस तीस सत्तर, यानी कि दोस्तों आपको चौंतीस हो जाएगा यहाँ पे, जबकि दोस्तों यहाँ पे पच्चीस इसमें चौंतीस हो रहा है। तीसरे विकल्प को दोस्तों देखिए पचासी में से अगर साठ को माइनस करेंगे तो क्या हो जाएगा, पच्चीस हो जाएगा, ठीक है। जबकि दोस्तों पहले वाले में भी पच्चीस का अंतर आया था। इस लास्ट वाले को देखिए एक सौ तीन में से दोस्तों अठहत्तर को माइनस करेंगे तो क्या हो जाएगा, इसमें भी दोस्तों पच्चीस हो जाएगा। यानी कि दोस्तों इन तीनों को जब अंतर किए तो 25 का अंतर आया, जबकि दोस्तों इसमें 34 का अंतर आया, ठीक है। तो इन चारों विकल्प में दोस्तों विषम तो यही है, तो इसका आंसर दोस्तों यही हो जाएगा। ऐसे प्रश्नों को दोस्तों बनाने के लिए या तो सबसे पहले इसको घटाइए या तो जोड़िए, आपका आंसर आ जाएगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ इस प्रश्नों को आप समझ पाए होंगे। नेक्स्ट प्रश्न है दोस्तों, दिए गए विकल्प में प्रश्न चिन्ह के स्थान पे क्या होगा। देखिए दोस्तों सबसे पहले दिया हुआ है बिजली, इसके बाद बल्ब, इसके बाद दोस्तों कार है, इसके बाद क्वेश्चन मार्क है। तो क्या करेंगे दोस्तों, सबसे पहले देखिए कि इस दोनों में किस प्रकार से संबंध है और बिजली और बल्ब में जिस प्रकार से संबंध दोस्तों इसमें होगा उसी प्रकार का रिलेशन दोस्तों इसमें भी लगाएंगे, ठीक है। तो दोस्तों देखिए बल्ब है और बिजली है, तो बल्ब और बिजली में किस प्रकार का संबंध है, तो दोस्तों देखिए बल्ब जो है बिजली से जलता है, ठीक है। उसी प्रकार से दोस्तों देखेंगे कार किससे चलता है, तो चार ऑप्शन है दोस्तों, स्टीरियल व्हील, सड़क, ब्रेक, ईंधन। तो कार दोस्तों किससे चलता है, ईंधन से चलता है, ठीक है। तो इसी प्रकार का रिलेशन दोस्तों इसमें लगाना होगा, तो इसका राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ये भी प्रश्न देखिए दोस्तों आरआरसी ग्रुप डी में पूछा जा चुका है। इस वीडियो में दोस्तों जितना भी प्रश्न है सभी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि इस प्रश्नों को भी आप अच्छी तरह से समझ पाए होंगे। नेक्स्ट प्रश्न है दोस्तों, सादृश्य को पूरा करें। डी बराबर सत्रह है तो एफ बराबर क्या होगा। देखिए दोस्तों यहाँ पे डी बराबर सत्रह दिया हुआ है, तो डी बराबर सत्रह दोस्तों किस प्रकार से दिया हुआ होगा। देखिए डी का कोड दोस्तों चार होता है। ये कोड क्या होता है दोस्तों, देखिए ए एक नंबर पे आता है, बी दो नंबर पे, सी तीन, ए से जेड तक में दोस्तों डी जो है चौथे स्थान पे आता है, ठीक है, इतना बात पता होगा आपको। तो दोस्तों डी अगर चौथे स्थान पे आता है, जबकि यहाँ पे सत्रह दिया हुआ है, तो चार को दोस्तों आपको सत्रह बनाना है, ठीक है। तो क्या करेंगे दोस्तों, अगर चार को चार से गुना कर देंगे, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, सोलह और सोलह में एक जोड़ देंगे तो सत्रह हो जाएगा, ठीक है। उसी प्रकार से दोस्तों एफ बराबर क्या होगा, तो एफ दोस्तों कितने नंबर पे आता है, छह नंबर पे आता है, यानी कि दोस्तों एफ का कोड छह होता है। अब क्या कीजिए, छह को भी छह से गुना कर दीजिए, जिस प्रकार से चार को चार से गुना किए थे, एक जोड़े थे, उसी प्रकार से छह को छह से गुना कर दीजिए और एक जोड़ दीजिए, जो होगा यही आंसर आ जाएगा। छह चार छत्तीस प्लस एक क्या हो जाएगा, सैंतीस, यानी कि दोस्तों इस क्वेश्चन मार्क के स्थान पे एफ बराबर सैंतीस हो जाएगा। तो इसका आंसर दोस्तों कौन सा ऑप्शन मैच कर रहा है, ऑप्शन बी मैच कर रहा है। दोस्तों ऐसे प्रश्नों को आपको इसी प्रकार से बनाना है। दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, धन्यवाद।